हेलो दोस्तों, स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं जीएस लैब के बारे में। GS lab off campus drive जो कि हायरिंग कर रहा है फ्रेशर स्टूडेंट बीसीए और बीएससी का, उसी के बारे में देखने वाले हैं। सबसे पहले देखते हैं उसका क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए। अगर इसमें आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आप 2021 या 2022 का पास आउट होना चाहिए और इस साथ ही साथ आपका जो ग्रेजुएशन होगा बीसीए के हैं तो फिर ठीक है, अगर आप बीएससी के हैं तो आपका सिर्फ कंप्यूटर साइंस होना चाहिए और आपका सिक्सटी परसेंट एबव होना चाहिए टेंथ ट्वेल्थ और जो आपका ग्रेजुएशन है इसमें, और ईयर गैप नहीं होना चाहिए। उसके बाद स्किल्स, स्किल्स में कुछ खास नहीं है, आपका कम्युनिकेशन स्किल अच्छा होना चाहिए और आपका टीम वर्क भी अच्छा होना चाहिए। और साथ देखते हैं सिलेक्शन प्रोसेस। सिलेक्शन प्रोसेस जो नॉर्मल एमएनसी कंपनी का होता है इसका भी सेम उसी तरह है। ऑनलाइन असेसमेंट है, टेक्निकल इंटरव्यू और फिर एचआर इंटरव्यू है। उसके बाद देखते हैं आपका जॉब डिस्क्रिप्शन। ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ है। यहाँ जॉब जो आपका प्रोफाइल है वो कॉन्ट्रैक्ट बेस पे है, यानी कि आपका फुल टाइम जॉब नहीं होने वाला है, बट सिक्स मंथ तक का आपका कॉन्ट्रैक्ट रहेगा। अगर आपका परफॉर्मेंस अच्छा होता है तो आप इस तो आपका इसमें परमानेंट हो सकता है। तो वर्क लोकेशन आपका पुणे होगा और, और आपका जो सैलरी होगा ट्वेंटी फाइव के होने वाला है पर मंथ सिक्स मंथ के लिए। अगर आपका परफॉर्मेंस अच्छा होता है तब इसमें आपका परमानेंट हो जाएगा, जैसा कि मैंने पहले बोला। और फिर देखते हैं इसका रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, आपका जो जॉब रोल है उसका क्या होने वाला है। तो नॉर्मल है, आपका डेवलपमेंट टीम के साथ वर्क होगा और कुछ फंक्शनलिटी एप्लीकेशन डेवलप करना पड़ेगा और कुछ डॉक्यूमेंटेशन, यही सारा है। और बिफोर your interview इन्होंने अपने वेबसाइट पे ही मेंशन किया है कि इंटरव्यू से पहले आपको ये, ये सब पढ़ के आना है, इस कंपनी के बारे में, अपना फंडामेंटल्स जो कॉन्सेप्ट है आपका उसके बारे में वो सब पढ़ के जाना है, या जो आपने प्रोजेक्ट बनाया है उसके बारे में आपको पहले से पढ़ के जाना है। और साथ ही how to apply, apply कैसे करना है। <clears throat> देखिए मैं भी यहाँ पे ब्राउजर पे आ चुका हूँ अप्लाई करने के लिए। तो ये मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, वहाँ से आप डायरेक्ट यहाँ आ सकते हैं। यहाँ आने के बाद देखिए यहाँ पे कंपनी के बारे में कुछ लिखा गया है, जीएस लैब के बारे में। ये अगर आपको पढ़ना है तो ये पढ़ सकते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे डिटेल्स भी दिया हुआ है। और नीचे सिर्फ आपको क्या करना है, ईमेल वेरीफाई करना है, उसके बाद कुछ डिटेल्स फिल करके सबमिट कर देना, बस हो गया। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में।